प्यारे विद्यार्थियों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है डिजिटल लर्निंग में। आज हम अपने चैप्टर का क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट करेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री है define cascading style sheet C S S. C S S programming language में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट है हमारी वेबसाइट के लिए, ठीक है। बिना सी एस एस के हमारी वेबसाइट जो है अट्रैक्टिव और स्टाइलिश बनाना जो बेहद मुश्किल है। सी एस एस का काम ही स्टाइलिंग का है, ठीक है। किसी भी वेबसाइट को स्टाइल करना हो, उसका लेआउट डिज़ाइन करना हो, उसको ब्यूटीफुल बनाना हो, ऑसम बनाना हो, तो सारा का सारा काम रहता है हमारा सी एस एस का। किसी भी तरह की प्रोग्रेस बार बनानी है, जैसे कॉपी पेस्ट की प्रोग्रेस बार नज़र आती है, ठीक है, या किसी तरह का सर्कल इफेक्ट बनाना है, ठीक है, प्रोग्रेस बार बोलते हैं या प्रोग्रेस बार का सर्कल इफेक्ट बोलते हैं, या मेनूज वगैरह डिज़ाइन करने हैं, तो वो सारा का सारा काम रहता है हमारा सी एस एस का, ठीक है। C S S stands for cascading style sheet, ठीक है। Cascading style sheet is a language that is used to build styles and display the layout layout of web pages, ठीक है। तो सी एस एस क्या है, एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ही है जिसका काम है स्टाइल्स बिल्ड करना और वेब पेजेस के लिए लेआउट को डिजाइन करके उनको डिस्प्ले करना, ठीक है। It consist hundred different types of declarations and styles such as change font, font size, font colour, picture, margin, height, width, menus etcetera, ठीक है। तो इसके अंदर सौ अलग तरह की डेक्लेरेशंस और स्टाइल्स हैं, जैसे कि हम फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट का साइज चेंज चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट का कलर चेंज कर सकते हैं, पिक्चर चेंज कर सकते हैं, मार्जिन, हाइट, विड्थ और मेनूज वगैरह डिज़ाइन करना, ये सारा का सारा काम जो है हम सी एस एस के अंदर कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया हुआ है, हालांकि आपके सिलेबस में सी एस एस का बहुत ही छोटा सा कॉन्सेप्ट दिया हुआ है, हालांकि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में हमारी वेबसाइट के लिए एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल ये अपना प्ले करता है, ठीक है। तो मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल यहाँ पे रन करके बताऊंगा। बाकी इस चैप्टर में सी एस एस से किस तरह से वेबसाइट में हम स्टाइलिंग करते हैं, मेन्यूज कैसे बनाते हैं, वो सारा का सारा काम जो है हमारा प्रोजेक्ट के लिए रहेगा और ये सारी की सारी चीज़ें भी मैं आपको इस चैप्टर में सिखा दूंगा, ठीक है। तो फिलहाल तो ये जो नीचे एक एग्जाम्पल दिया हुआ है छोटा सा, इसको कंप्लीट करते हैं। तो चलिए चलते हैं हम ड्रीम वीवर के ऊपर। ड्रीम वीवर यहाँ पे मैंने ओपन करके ही रखा हुआ है, ठीक है। पहले इस फाइल को मैं सेव ही कर लेता हूँ, style two dot P H P नाम से मैं इसको सेव कर रहा हूँ और यहाँ पे ही डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर, ठीक है, यहाँ पे बॉडी टैग के अंदर मैं यहाँ पे एक हेडिंग लिख रहा हूँ, ठीक है, एच वन के अंदर welcome in P H P, ठीक है। अब मैं इसको सेव कर रहा हूँ, चलिए इसको रन करके देखते हैं।
लोकल होस्ट, ठीक है, मेथड आपको पता है किस तरह से पीएचपी, पीएचपी की फाइल्स को रन करना है, ठीक है। लोकल होस्ट पे स्टाइल टू डॉट पीएचपी, ठीक है। तो हमने जो वहाँ पे लिखा था, एक टेक्स्ट लिखा था, एक हेडिंग लिखा हुआ था, वो यहाँ पे डिस्प्ले हो गया, ठीक है। अब इसको करते हैं हम स्टाइल। इसको स्टाइल करने से पहले हम बॉडी को स्टाइल कर लेते हैं, ठीक है। सीएसएस का कोड लिखेंगे हम हेड टैग के अंदर यहाँ पे, ठीक है, स्टाइल, ठीक है, यहाँ पे स्टाइल को क्लोज कर दिया मैंने। यहाँ पे हम बॉडी को स्टाइल कर रहे हैं तो बॉडी का नाम लिखा मैंने यहाँ पे, करली ब्रैकेट, यहाँ पे इसका बैकग्राउंड कलर डाल लो चाहे इमेज डाल लो, मैं कलर ही डाल रहा हूँ यहाँ पे। अब इसके लिए बैकग्राउंड कलर रहेगा हमारे पास, यहाँ पे मैं नॉर्मल सा रख लेता हूँ कलर बैकग्राउंड के लिए, ठीक है। और यहाँ पे मैंने इसको क्लोज कर दिया, सेव किया, वेब ब्राउज़र के ऊपर जाकर मैंने इसको रिफ्रेश किया, ये देखो बॉडी का यानी कि वेब पेज का जो बैकग्राउंड कलर है वो चेंज हो गया। अब बात करते हैं इसके हेडिंग की, तो हेडिंग को करते हैं फिर से स्टाइल। बॉडी का हो गया, यहाँ पे मैं एच वन को स्टाइल कर रहा हूँ तो एच वन नाम लिखा यहाँ पे, यहाँ पे करली ब्रैकेट और यहाँ पे इसका आ गया कलर। कलर जो है मैं इसका यहाँ पे ब्लू कलर, ठीक है, और ये सेमी कॉलन से, और यहाँ पे इसको मैं, मैंने कर दिया क्लोज, सेव, और यहाँ पे जाके मैं इसको कर रहा हूँ रन, ये यहाँ पे इसका कलर भी चेंज हो गया, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि एच टी एम एल में हम जो भी एलिमेंट्स यूज़ करेंगे उनके ऊपर जो स्टाइलिंग करनी तो उस तरह से करेंगे। ये तो हमने, हमने की यहाँ पे बाई टैग नेम, हालांकि बाई एट्रीब्यूट नेम यानी कि टैग का जो एलिमेंट होता है, नेम प्रॉपर्टी जो है इसकी, उसके अकॉर्डिंग चेंज करेंगे। लेकिन तरीका मैंने आपको बता दिया कि जिसका, जिसके ऊपर स्टाइलिंग करनी है उसका नाम लिखा और उसके अंदर जो भी स्टाइलिंग करनी है वो स्टाइलिंग हमने यहाँ से कर ली, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के ऊपर। What is PHP? PHP stands for hypertext preprocessor programming language which is a server side programming language, ठीक है। तो पीएचपी की फुल फॉर्म है हाइपरटेक्स्ट प्रीप्रोसेसर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, जो कि एक सर्वर साइड की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, ठीक है। PHP will define the processing of data that will be done on the server and return the data as HTML to the website, ठीक है। तो पीएचपी जो प्रोसेसिंग है डाटा की उसको डिफाइन करेगी जो सर्वर के ऊपर हो रही होगी, ठीक है। यानी कि कुल मिला के कहने का मतलब है कि पीएचपी का काम रहेगा हमारा डाटा को एचटीएमएल फील्ड से डेटाबेस के अंदर ले जाने का, उस डाटा को प्रोसेस करने का, और उसके बाद उसी डाटा को फिर से रीडायरेक्ट करके return the data as HTML to the website, वापस उसी वेबसाइट के ऊपर सेंड करना, यानी कि डाटा को सेंड करना, डाटा को फैच करना, ठीक है। ये काम रहेगा हमारा पीएचपी का। We can write both HTML and PHP programs in dot PHP files, ठीक है। तो हम पीएचपी, जितने भी एचटीएमएल और पीएचपी के प्रोग्राम्स हैं उनको डॉट पीएचपी फाइल एक्सटेंशन के नाम से सेव करेंगे। We can create stylish and attractive website with PHP.
क्लियर है? PHP is begin with less than sign of interrogation PHP tag and end with the sign of interrogation greater than PHP tag, ठीक है। तो इस टैग के अंदर हम PHP का कोड लिखेंगे। जैसे नीचे एक यहाँ पे स्टेटमेंट दिया हुआ है less than sign of interrogation PHP लिखा, अब बीच में आया ये कोड, ठीक है। जैसे जावा में हम किसी स्टेटमेंट को डिस्प्ले करवाते थे डॉक्यूमेंट डॉट राइट लिखते थे उसके लिए, ठीक है। और यहाँ पे हम लिख रहे हैं इको, ठीक है, और इको के अंदर हमने हेलो वर्ल्ड लिखा और पैरा पी टैग है, ये आपको पता ही है, साइन ऑफ इंटेरोगेशन और यहाँ पे ग्रेटर देन मार्क और ये क्लोज। अब इसको हम प्रैक्टिकली करके देखते हैं। यहाँ पे इसी कोड के नीचे मैं लिख देता हूँ इसको, ठीक है, या यहाँ पे शुरू कर देते हैं हम हेड टैग के ठीक नीचे यहाँ पे साइन ऑफ इंटेरोगेशन PHP और यहाँ पे साइन ऑफ इंटेरोगेशन क्लोज, और यहाँ पे लिख देते हैं PHP का कोड इको, सिंपल एक लाइन डिस्प्ले करवा रहे हैं हम यहाँ पे welcome in PHP, यहाँ पे क्लोज सेमीकोलन सेव। ब्राउज़र के ऊपर जाके हम यहाँ पे इसको करते हैं रिफ्रेश, ये है यहाँ पे हो गया डिस्प्ले। हालांकि इस काम के लिए नहीं इसका यूज़ होता है, होता है इसका काम तो बेसिकली जो मैंने आपको बताया जो इम्पोर्टेंट काम रहता है डाटा को HTML field से उठा के डाटाबेस में ले जाने का, ठीक है, और एरर मैसेज वगैरह डिस्प्ले करवाना है इससे, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं PHP की क्या एडवांटेजेस रहती हैं। फर्स्ट एडवांटेज है इसकी fast response time. PHP is embedded in HTML code and its response time is faster, ठीक है। PHP जो है हम उसको एम्बेड करते हैं, यानी कि लिखते हैं या शामिल करते हैं HTML code के साथ, और उसका जो रिस्पॉन्स टाइम रहता है वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट है। सेकंड पॉइंट है open source software. PHP is an open source software and it is available free of cost. PHP जो एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, कहने का मतलब है कि फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है इंटरनेट के ऊपर। थर्ड पॉइंट है इजी टू यूज। ये इसका सबसे इंपॉर्टेंट, इसकी सबसे मेन एडवांटेज इसकी इजी टू यूज। PHP जो है इस्तेमाल करने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। PHP contain many features and function that can be easily use in HTML, ठीक है। PHP में बहुत सारे फीचर्स और फंक्शंस ऐसे हैं जिनका हम आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं HTML के अंदर, और उनकी जो फैसिलिटी है हम अपनी वेबसाइट के लिए ले सकते हैं। फोर्थ पॉइंट है run on many operating system. PHP runs on a variety of operating system like Windows, Linux etcetera. अब PHP को हम तरह तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम पे रन कर सकते हैं, जैसे कि विंडोज़ है, लिनक्स है, ठीक है। Secure, the user can not see the PHP code. अब जो यूज़र है वो PHP का कोड नहीं देख सकते हैं। यूज़र मतलब जो वेबसाइट को यूज़ करने वाला होता है ना, उसके कोड को हम वेबसाइट के ऊपर PHP के कोड को नहीं देख सकते हैं, वहाँ पे सिर्फ HTML का ही कोड डिस्प्ले होता है। तो ये सिक्योर है, यानी कि हैकर्स से भी हमारी वेबसाइट्स को ये प्रिवेंट करती है। Design to support databases. PHP is designed to interact with a wide range of databases. अब PHP specially design की हुई है कि तरह तरह के डेटाबेसेस के साथ ये इंटरेक्ट कर सकती है, चाहे MySQL के साथ कनेक्ट करो, चाहे इसको SQL server के साथ कनेक्ट करो, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस के साथ कनेक्ट करो, ठीक है, तरह तरह के डेटाबेसेस के साथ हम PHP को कनेक्ट कर सकते हैं। सेवन पॉइंट है most web server. PHP support most of web servers, for example Apache, IIS. PHP जो वो तरह तरह के वेब सर्वर्स को सपोर्ट करती है। अब अपेक है, अपाची बोलो उसको, अपेक बोल लो, I S internet information server है, ठीक है। इन तरह तरह के सर्वर, एक और है वैम्प जिसके अंदर हम लिख रहे हैं, ठीक है, वहाँ पे सेव कर रहे हैं, उसके अंदर माई एस क्यू एल है हमारे पास। तो PHP जो है वो बहुत सारे वेब सर्वर्स को सपोर्ट करती है, ठीक है, इन सारे सर्वर्स के ऊपर ये आसानी से रन हो सकती है। तो ये थी PHP की एडवांटेजेस। अब बात करते हैं वैम्प सर्वर की। वैम्प सर्वर यानी कि जहाँ पे हम अपने प्रोग्राम्स को सेव कर रहे हैं, हम, हम जो सर्वर यूज़ कर रहे हैं वो है वैम्प सर्वर। ये वो चीज़ बोलते हैं कि इंटरनेट के ऊपर हमारा सर्वर डाउन हो गया, सर्वर जिस जहाँ पे हम अपनी वेबसाइट के वेब पेजेस को सेव कर रहे हैं, कहने का मतलब है कि अगर वो बंद होगा, यानी कि ये, ये हमारा वैम्प सर्वर, ये, ये सर्वर इसको बोलते हैं हम कंप्यूटर के अंदर ये प्रोग्राम रन हो रहा होता है, ठीक है। सर्वर कोई हार्डवेयर प्रोग्राम नहीं है, एक प्रोग्राम है जैसे वैम्प है हमारे पास, ठीक है। अगर इसको हम यहाँ पे स्टॉप कर दें तो हमारी वेबसाइट है, वेबसाइट जो है वो काम करना बंद कर देती है, ठीक है। तो ये सर्वर जब तक हमारा रन होगा हमारे वेब पेजेस चलते रहेंगे, ठीक है। अब देखो मैं अगर यहाँ से इसको बंद कर दूँ, स्टॉप कर दूँ, तो हमारे जो वेब पेजेस हैं वो वर्किंग करना जो है वो बंद कर देंगे। यहाँ पे ये प्रोसेस ही कर रहा है यहाँ पे, और ये देखो blank, the site can not be reached, ठीक है। जैसे ही हम यहाँ पे अपने वैम्प सर्वर को ऑन करेंगे, ये देखो स्टॉप है, स्टार्ट ऑल सर्विसेज, सर्वर को जैसे मैं ऑन करूँगा तो हमारी वेबसाइट जो है वो फंक्शनल हो जाएगी। हालांकि हमारी वेबसाइट अभी बनी नहीं है, सिंगल एक वेब पेज को ही हम रन कर रहे हैं। यानी कि कहने का मतलब है कि हमारा जो वेब पेज है जो बंद हो गया था हमारे सर्वर के बंद होने के कारण, जैसे सर्वर मैं ऑन कर रहा हूँ तो हमारा जो वेब पेज है वो रन हो जाएगा, ठीक है। तो ये जैसे सर्वर ऑन हुआ तो हमारा वेब पेज भी रन हो गया। वेब पेज अगर रन हो रहा है तो पूरी की पूरी वेबसाइट रन हो जाएगी, ठीक है। तो WAMP stands for window, Apache, MySQL and PHP। ये वैम्प की फुल फॉर्म है, window, Apache, MySQL and PHP। The most important part of WAMP is Apache HTTP server which is run as a web server with Windows. जो इंपॉर्टेंट पार्ट है वैम्प का वो ये है कि इसके अंदर अपेक HTTP server है जो रन हो रहा है web as a web server window के साथ में, ठीक है।
WAMP include another two most important technology. अब वैम्प के अंदर दो और इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजीज हैं इसके अंदर, एक MySQL high speed database है इसके अंदर और PHP fast scripting language है, ठीक है। वैम्प के अंदर ही कर रहे हैं ना हम सारे के सारे काम, वैम्प के अंदर ही हम PHP की फाइल सेव कर रहे हैं, वहां से ही ये फाइल रन हो रही है, हमारी वेबसाइट वहां से ही रन हो रही है। और हमारे पास एक रेडीमेड डेटाबेस भी रहेगा इसके अंदर MySQL, जहां पे हम अपने डेटाबेसेस बनाएंगे, ठीक है। PHP will help to access data from MySQL database. अब PHP जो हमारी हेल्प करेगी डाटा को एक्सेस करने में MySQL database के अंदर से, ठीक है। We can download the WAMP server from www.wampserver.com। हम वैम्प सर्वर को इस वेबसाइट से जाके डाउनलोड कर सकते हैं and can install on our computer system, और उसको अपने कंप्यूटर सिस्टम के ऊपर इंस्टॉल कर सकते हैं। After the installation run WAMP server from all programs, ठीक है। इंस्टॉल करने के बाद हम इसको रन कर सकते हैं all programs and run its all services from the right corner of task bar WAMP icon. जैसे हम नीचे से यहाँ से रन कर रहे हैं सेम वही है, जैसे स्टार्ट करेंगे यहाँ पे जाके लोकल होस्ट पेज पे रन करेंगे, ठीक है। तो इसके अंदर देखो अपेक अपाची, इसके अंदर ये सर्वर है, PHP इसके अंदर है, MySQL database इसके अंदर है, ठीक है। तो ये इसकी सबसे इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं जो मैंने आपको बता दी हैं। तो आज के लिए क्वेश्चन नंबर फाइव तक ही काफ़ी था। कल हम नए कॉन्सेप्ट के साथ मिलते हैं, तब तक घर में रहें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय माता।